लोकप्रिय स्कूटर निर्माता एलएमएल ने भारत के दोपहिया वाहन बाजार में वापसी कर ली है। कंपनी ने देश में तीन इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहनों का खुलासा किया। एलएमएल ने तीन इलेक्ट्रिक कॉन्सेप्ट वाहन LML स्टार, LML मूनशॉट और एलएमएल ओरियन का खुलासा किया है। इसमें एलएमएल स्टार एक electric scooter है, जबकि मूनशॉट एक इलेक्ट्रिक bike है, जो कि पैडल असिस्ट सिस्टम के साथ आती है। कंपनी ने electric cycle ओरियन को भी पेश किया है। LML स्टार electric scooter की बात करें तो इसे मॉडर्न और फ्यूचरिस्टिक डिजाइन दिया गया है। इसमें आगे की तरफ एप्रन के ऊपरी हिस्से में एलईडी प्रोजेक्टर हेडलाइट और निचले हिस्से में एलईडी डीआरएल लगाया गया है। स्कूटर में एलईडी टर्न इंडिकेटर दिए गए हैं। इसके अलावा इस स्कूटर में फुल डिजिटल डिस्प्ले यूनिट दिया गया है, जो चार्जिंग, बैटरी और स्पीड समेत कई तरह की जानकारियों को दिखाता है। स्कूटर में ग्रे रंग का फुटबोर्ड दिया गया है। वहीं डार्क ग्रे रंग की सीट पर रेड हाइलाइट्स दिए गए हैं। स्कूटर के पिलियन ग्रैब रेल पर भी रेड एक्सेंट दिया गया है। कुल मिलाकर यह स्कूटर स्पोर्टी अंदाज में पेश की गई है। उम्मीद है कि कंपनी इस स्कूटर से युवा ग्राहकों को आकर्षित करने की कोशिश करेगी। फिलहाल इस स्कूटर के बारे में कंपनी ने कोई तकनीकी विवरण साझा नहीं किया है। LML मूनशॉट क्रॉसओवर एक इलेक्ट्रिक डर्ट bike है। कंपनी ने इसे भी कॉन्सेप्ट मॉडल में ही पेश किया है। इस मॉडल की कुछ प्रमुख विशेषताओं में portable battery, pedal assist, riding mode और एक फ्लाई बाय वायर थ्रॉटल शामिल है। पेडल असिस्ट से इस bike की रेंज बढ़ाई जा सकती है। वहीं चार्ज खत्म होने पर इसे सिर्फ पेडल घुमाकर भी चलाया जा सकता है। साथ ही कंपनी का दावा है कि मूनशॉट 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज चल सकती है। हालाँकि कंपनी ने इस डर्ट bike के बारे में भी तकनीकी जानकारियों का खुलासा नहीं किया है।